ड्रॉपर्स के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए? सबसे अच्छा क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि आप ड्रॉप ईयर लिए थे अभिषेक, तो ड्रॉपर के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए कि वो एक अच्छा रैंक स्कोर कर पाए? जैसे आप I I T B H U में आज पढ़ रहे हैं और ड्रॉप लेके पढ़ रहे हैं, इलेवन ट्वेल्थ में कोई तैयारी नहीं थी, लेकिन फिर ड्रॉप ईयर लेके और आप आज I I T B H U में पढ़ रहे हैं, तो बाकी बच्चे जो ड्रॉप ईयर में हैं उनके लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, आप ये बता पाएंगे अच्छे से, तो एक्सप्लेन करिए इस पर।
मैं इसको दो पार्ट्स में बताऊंगा। पहला उन लोग के लिए जो लोग मतलब कोचिंग क्लासेस से प्रिपरेशन करते हैं, और दूसरा उन लोग के लिए जो सेल्फ स्टडी करते हैं।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो जो लोग मतलब क्लासेस से प्रिपेयर करते हैं इसमें ड्रॉप ड्रॉप तो उनके लिए ये है कि मतलब शुरुआत में मतलब होता है जो मैंने पहले ही बोला था कि मतलब बहुत जोश होता है कि मतलब पहले दिन एकदम फाड़ के रखते हैं, तो मतलब वो करने की जरूरत नहीं है और मतलब नॉर्मल करना है मतलब।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और आपकी क्लासेस भी कम ही लगती है उस हिसाब उस हिसाब से आपकी क्लासेस भी लगती है कि मतलब ज़्यादा प्रेशर ही ना पड़ जाए पहले।
हम्म। हाँ हाँ।
और आपको मतलब थोड़ा मतलब आपसे थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा तेज बच्चे होते हैं, सौ सौ बच्चे होते हैं क्लास में, तो मतलब थोड़ा सा होता है डिमोटिवेशन होता है, तो मतलब डिमोटिवेट नहीं हो जाना है पहले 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 डे में।
हाँ हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो आपको बस मतलब ये करना है, मतलब पढ़ते रहना है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको teacher की बात को फॉलो करना ही है। अगर आप teacher की बात को फॉलो कर रहे हैं तभी आपका I I T crack होगा।
हाँ।
अगर अगर teacher बोल रहे हैं कुछ और आप उससे उल्टा कुछ और अपने मन से कर रहे हैं तो फिर नहीं हो पाएगा आपका।
हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात ये होती है कि मतलब इसमें बच्चे जो होते हैं मतलब वो मतलब किसी भी teacher को मतलब बोलते हैं कि ये अब बढ़िया नहीं पढ़ा रहे हैं, मतलब वो कमेंट करते रहते हैं कि बढ़िया नहीं पढ़ा रहे हैं, ये वैसे हैं वो वैसे हैं, ये टॉपिक मैं पढ़ चुका हूँ, मैं क्लास ये छोड़ दूंगा, ये नहीं करूंगा।
हाँ। हाँ।
जब बच्चे क्लास छोड़ छोड़ के जाके पढ़ते हैं अपने से, वहाँ भी कुछ नहीं पढ़ते हैं। मतलब आपको क्लासेस करनी है सारी, मतलब अगर जैसे मान लीजिए अगर आपको कोई टॉपिक एक है, आपको लगता है कॉन्फिडेंट बहुत ज़्यादा है कि मतलब ये मैंने पढ़ा हुआ है पहले, इसको मैंने दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, फिर वो आप छोड़ सकते हैं।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
जैसे अगर नॉर्मल देखा जाए तो आपको ये नहीं करना है कि ये teacher बेकार है, ये ऐसा है पढ़ाता है वैसा पढ़ाता है।
हम्म।
अब क्लासेस करनी है और रेगुलर क्लासेस करनी है आपको।
हम्म।
आप बस एक ही क्लास मतलब आप बस एक ही कंडीशन में छोड़ सकते हैं अगर आप कॉन्फिडेंट हैं पूरे कि ये टॉपिक मुझे अच्छे से आती है, मुझे इसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो उस कंडीशन में आप क्लास छोड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
बाकी बाकी कंडीशन में क्लास छोड़ना कोई मतलब अच्छी बात नहीं है, मतलब रेगुलरिटी नहीं चाहिए।
हम्म। क्लासेस में रेगुलरिटी।
और teacher's की हाँ, teacher's की बात को सिर्फ फॉलो करने से मतलब बहुत हो जाता हो जाता है, मतलब क्रैक हो जाता है teacher's की बात को सिर्फ फॉलो करने से।
हम्म।
जो वो बोलते हैं मतलब उनको सुनना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और अब मैं बात करना चाहूँगा उनका जो मतलब सेल्फ स्टडी करते हैं, तो मतलब उनके लिए मतलब ये प्रॉब्लम होता है कि मतलब क्या क्या पढ़ना है उनको पहले, मतलब उनको ये ढूंढना पड़- पड़ेगा।
हम्म।
तो उसका मतलब उम, या तो यूट्यूब से देखें, या तो या तो ये कर सकते हैं कि हम फ्रेंड्स तो होंगे ही उसके जो मतलब बढ़िया क्लास बढ़िया कोचिंग क्लासेस मतलब प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो उनके कांटेक्ट में रह सकता है, वो उनके मॉड्यूल्स दे सकते मॉड्यूल दे सकता है और उनसे मतलब पूछ सकता है तो कैसे पढ़ना है, क्या करना है।
हम्म। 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 हम्म।
हम्म
और ये सब कर सकता है। और उसको सबसे जरूरी चीज़ ये है कि उसको कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी चाहिए। अगर वो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो ये मस्ट, ये सबसे मस्ट है, क्योंकि आप चाहे जितना पढ़ लें आपको आपको सही पता चलेगा कि आप सही जितना तैयारी की जरूरत है आप कर रहे हैं कि नहीं, आपको वो टेस्ट सीरीज से पता चलेगी।
हम्म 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 हम्म
तो आपको टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन करनी चाहिए अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो, इसमें कोई डाउट नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
आपको कोई ना कोई वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी चाहिए अगर आप पढ़ रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो।
हम्म हम्म ठीक है। तो मतलब ये सेल्फ स्टडी किस हद तक सही हो सकती है अभिषेक? जैसे मान लीजिए कि अगर मान लीजिए आपके पास है कि नहीं यार हम, मेरे पास बजट है, हम कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब पे जाना थोड़ा सा वो टाइम वेस्टर हो जाता है सेल्फ स्टडी में। लेकिन अगर मान लीजिए कि कोई लड़का पागल हो चुका है, नहीं बहुत ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट है कि यार हम सेल्फ स्टडी से, या कॉन्फिडेंट है कि सेल्फ स्टडी से हम लोग फोड़ लेंगे, और उसके पास बजट है कि नहीं यार वो इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकता है, फिर भी वो सेल्फ स्टडी के लिए जा रहा है, तो ये किस हद तक सही है एक बच्चे के लिए?
अगर आपके पास बजट है तो आपको जाना चाहिए, ज्वाइन करना चाहिए।
हम्म हम्म
सेल्फ स्टडी में मतलब एक एग्जाम्पल देना चाहेंगे, ऐसा हो जाएगा कि इससे कोई इंसान है उसको बना बनाया खाना मिल रहा है, उसको सिर्फ खाना है। अगर आप सेल्फ स्टडी करते हैं तो आपको खाना खाना पड़ेगा, उसके बाद आपको खाना है।
हाँ हाँ हाँ
तो आप समझ लीजिए कितना डिफरेंस है दोनों।
हाँ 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 मतलब हम्म
आपको अगर कॉलेज आप क्लासेस ज्वाइन करते हैं तो आपको खाना बना बनाया मिलेगा, सिर्फ उसको खाना रहेगा।
हम्म हम्म
लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी करते हैं तो आपको मतलब पहले बनाना पड़ेगा, उसके बाद वो खाना पड़ेगा।
हम्म
मतलब सेल्फ स्टडी मतलब बच्चे क्रैक करते हैं, मेरे teacher teacher थे वो खुद सेल्फ स्टडी मतलब क्रैक किए थे, तो वो बोलते हैं कि मतलब आप ज्वाइन कर सकते तो करना चाहिए ज्वाइन, अगर आपके पास बजट है तो ज्वाइन करना चाहिए क्लासेस कोचिंग क्लास।
हम्म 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 ज्वाइन करना चाहिए। हम्म नहीं तो फिर प्रॉब्लम ये होती कि जैसे इंस्टीट्यूट में बच्चा होता है तो एक फ्लो मिला रहता है, सारे बच्चे माहौल देखता है तो वो कंपटीशन फील करता है पर डे। लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी करें, घर पे बंद हो जाएं, तो आपको वो फील नहीं आ पाएगी। और ऐसा भी हो सकता है कई चांसेस में, क्योंकि काफी कम बच्चे सेल्फ स्टडी से क्रैक कर पाते हैं, तो कई चांसेस कई चांसेस मतलब थोड़ा सा आपका परसेंटेज गिर जाएगा अगर आप IITJEE निकालने वाले हो तो भी। तो सेल्फ स्टडी में कोशिश करना है कि कम भरोसा करके तैयारी के लिए इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना है। लेकिन अगर आपके पास बजट नहीं है तो आप जो अभिषेक बोले कि टेस्ट सीरीज बिल्कुल ज्वाइन करनी ही है। और पूरे बातों को मतलब क्या अभिषेक आप क्या मतलब इस पे क्या था आपका ओवरव्यू? टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है सेल्फ स्टडी वाले को, और यूट्यूब पे वीडियोस देखने हैं जो यूट्यूब पे वीडियोस पड़े हैं।
जैसे मतलब आप हम्म, और हाँ, अगर यूट्यूब पे अगर देख सकते हैं देख लीजिए, वरना आज के समय मतलब फ्रेंड कॉन्टेक्ट होंगे आपके फ्रेंड के साथ, तो आप जो मतलब प्रिपरेशन कर रहे हैं कोचिंग क्लासेस से, तो आप उनसे मतलब कांटेक्ट कर सकते हैं, मॉड्यूल्स देख सकते हैं सकते हैं कि हाँ नोट्स वगैरह उनसे पूछ सकते हैं, मतलब क्या मतलब तो उनको सब पता होता है, तो ये कर सकते हैं।
हम्म हम्म हाँ हाँ नोट्स हाँ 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 हम्म हम्म हम्म
और आप अपने सेल्फ स्टडी करिए और फिर उसके बाद सीरीज ज्वाइन कीजिए, तब पता चलेगा आपको कि आपके प्रिपरेशन कहाँ पर है, आपको कितना और प्रिपेयर करना है, आप कितना आपको ज़्यादा एफर्ट डालना है preparation.
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
Test series must.
Hmm test series must है, ठीक है। और वो तो इंस्टीट्यूट वाले बच्चों को, क्योंकि क्यों ये अभिषेक बोले कि सेल्फ स्टडी वालों को टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी, क्योंकि जो कोचिंग इंस्टीट्यूट में उनको ऑलरेडी टेस्ट सीरीज मिली होती है इंस्टीट्यूट की तरफ से, तो आप वो चीज लैक करेंगे, है ना।
Study.
और एक और पॉइंट हम ऐड करना चाहते हैं, जो बच्चे ड्रॉप ले रहे हैं, एक पैटर्न हम बता देते हैं अभिषेक, जो आ, हम देखे हैं बच्चों को, जो निकालते हैं बच्चे, जो वो क्या पैटर्न रहता है कि पहले सितंबर तक, अक्टूबर नवंबर, हाँ नवंबर तक आपका सिलेबस कंप्लीशन का टाइम होता है कि आप तब तक सिलेबस कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद फिर एक महीने का आपका रिवीजन वाला फेज स्टार्ट होता है, जिसमें आप पूरा सिलेबस थॉरोली रिवाइज कर ले और खूब ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट लगा लें। वो आखिरी का एक मंथ इसलिए होता है। जो जितने भी ड्रॉपर सुन रहे हैं उनको मतलब एक रोड मैप हम दिए हैं, मतलब ये जनरल रोड मैप है किसी भी बच्चे के लिए कि ड्रॉप ईयर में, क्योंकि तब भी नवंबर तक, अक्टूबर, हाँ नवंबर तक जो होता है सिलेबस फिर भी नहीं खत्म कर पाते हैं कोचिंग वाले। अभिषेक, आपके साथ क्या सीन था?
आ, मेरे साथ ये सीन था कि मैं अपने मतलब कोचिंग क्लास को फॉलो कर रहा था, तो उनका मतलब अ, जनवरी तक मतलब कंप्लीट नहीं पाया, जनवरी तक भी कंप्लीट नहीं हो पाया, वो मार्च तक चला, मार्च अप्रैल मार्च तक चला।
हम्म हाँ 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 हम्म हम्म
तो उम, थोड़ा प्रॉब्लम था मेरे साथ मतलब ये, तब भी मतलब वो कोशिश करना चाहिए कि जनवरी के पहले जो जनवरी में मेंस होता है, मतलब अभी तो मतलब टाइम बिगड़ गया है, तो मतलब जनवरी में जो होता है मेंस उससे पहले खत्म कर लिया आप मतलब, तो आपको फिर मतलब हाँ उससे रिवीजन करने में आपको मतलब बेनिफिट होगा।
हम्म हाँ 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 उससे पहले खत्म हो गया।
मतलब ऐसा भी नहीं खत्म नहीं हुआ तो मतलब बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, ऐसा भी ऐसा भी नहीं है।
हम्म हाँ हाँ हम्म
आप, अ, जितना जितना आप पढ़ चुके हैं उस पर आपको कॉन्फिडेंट होना चाहिए कि अगर इसमें से आए तो मैं इसमें से कर लूंगा, जितना आप पढ़ चुके हैं।
हम्म हम्म
और हंड्रेड परसेंट सिलेबस खत्म हो नहीं पाता है जनरली देखा जाए तो, कुछ ना कुछ ना कुछ बच जाता है।
हम्म हम्म
तो मतलब ये आपको देखना है, आपको मतलब इफेक्टिवनेस देखनी है अपनी, जितना आप पढ़े हैं उस पर आप कितना परसेंट कर पा रहे हैं, कितना परसेंट दे पा रहे हैं, तो ये ज़्यादा जरूरी है।
हम्म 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 हम्म
जो भी पढ़े हैं उस पर मतलब कितना परसेंट दे पा रहे हैं, ये ये बहुत ज़्यादा जरूरी है।
हम्म हम्म तो अभिषेक ड्रॉप लिए तो जितने भी ड्रॉप वाले बच्चे हैं वो सुन लें कि कोचिंग वाले कभी भी, लेकिन हम ये जनरल बात किए थे कि नवंबर तक कोचिंग वाले आ, हाँ नवंबर तक ही, नवंबर तक कोचिंग वाले सिलेबस नहीं खत्म कर पाएंगे आपका लगभग मान, लेकिन हाँ नवंबर तक आपके इंपॉर्टेंट चैप्टर्स वो खत्म कर डालेंगे जिनका वेटेज ज्यादा है, जिनके एग्जाम में आने के आने क्वेश्चन है ही, बस छोटे मोटे चैप्टर्स बचते हैं लास्ट में जो कि धीरे धीरे वो कवर करते रहते हैं, लेकिन उन उन चैप्टर्स पे फोकस नहीं करना है कि यार अब चला गया तो चला गया। तो क्या लास्ट मंथ आप भी रिवीजन वाला ये शेड्यूल फॉलो किए होंगे ना अभिषेक, कि रिवीजन कर रहे हैं क्योंकि मेंस का पेपर देना है जनवरी में?
तो मतलब मेरे साथ मैंने बताया कि थोड़ा प्रॉब्लम हो गया बहुत ज़्यादा कि कोर्स कंप्लीट नहीं हो पाया जनवरी जनवरी तक मतलब।
तो हाँ हाँ
तो हम लोग की क्लासेस तीन दिन भर लगती थी मतलब, अ, तो मतलब थोड़ा प्रॉब्लम होता था रिवीजन करने में, तो तो थोड़ा सिचुएशन अलग था मेरा, तो मतलब सिचुएशन मतलब सबका डिफरेंट थोड़ा हो सकता है यहाँ पे।
हाँ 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 हम्म
तो उम, क्या तो मतलब जैसे सिचुएशन उसके हिसाब से आपको रिवीजन करना चाहिए।
हाँ।
तो मतलब मेरा रिवीजन टाइम कम हो गया था ये क्लासेस के कारण।
हम्म हम्म
तो मतलब रिवीजन, आप रिवीजन मतलब थोड़ा टाइम ज़्यादा देना चाहिए रिवीजन में, क्योंकि मतलब जो आपने पढ़ा है उस पर मतलब इफेक्टिवनेस तभी बढ़ेगी जब आप रिवाइज कर पाएंगे उसको, सारे फॉर्मूलाज को, मतलब सारे कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर पाएंगे।
हाँ। हम्म
तो रिवीजन टाइम देना चाहिए।
रिवीजन लास्ट मंथ में करना चाहिए, मतलब नवंबर तक जितना सिलेबस खत्म हो चुका है आपका उतना आपका इफेक्टिव है। अब उसको लेके एक महीना तक रिवाइज करो और उसके बाद अपना जेई का एग्जाम दो जो जनवरी अटेम्प्ट होने वाला है, ठीक है। और फिर अब अगले क्वेश्चन पे पढ़ते हैं कि बोर्ड्स वर्सेस IITJEE, क्योंकि आप भी ड्रॉप लिए तो इलेवेंथ ट्वेल्थ में एक बात सुनोगे कि यार तू आईआईटी की तैयारी शुरू कर ली इलेवेंथ में, तेरा पक्का बोर्ड बिगड़ेगा, तू बोर्ड में फेल हो जाएगा। तो ये कि कहाँ तक ट्रू है, मतलब क्या इस पे बोलना चाहोगे अभिषेक, क्या बोलना है इस पे कि बोर्ड में फेल हो जाओगे IITJEE का तैयारी करोगे?
नहीं नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है।
हाँ।
अगर आपने IITJEE की तैयारी अच्छे से की है तो आपको बोर्ड्स के लिए प्रिपरेशन करने में बहुत टाइम नहीं लगेगा।
हाँ। हम्म हम्म
I think दो से तीन हफ्ते लगेंगे ज़्यादा से ज़्यादा।
हाँ।
और आपको मतलब जैसे बोर्ड्स का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको सिर्फ प्रैक्टिस करना होगा लिखने का। तो जैसे हम लोग IITJEE preparation क्या करते हैं, कोई क्वेश्चन तो उसको उड़ा के करते हैं, पूरा लिखते नहीं है।
हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ
जैसे हम लोग स्टेटमेंट मतलब सी बी एस ई में मतलब होता है कि हमको पूरा बताना पड़ता है कि हमने यहाँ क्या किया, लिख के बताना पड़ेगा कि यहाँ मैंने क्या किया, मैंने क्या सोचा।
हाँ
लेकिन IITJEE preparation के बाद जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं वो मतलब बिना लिखे, मतलब कुछ बच्चे तो होते हैं मतलब कॉपी नहीं करते हैं, सिर्फ क्वेश्चन देखते हैं, माइंड में सॉल्व कर देते हैं।
हाँ
तो सी बी एस ई में ऐसा कर, सी बी एस ई में लिखना पड़ेगा, तो उनको मतलब प्रैक्टिस करना चाहिए।
हाँ हाँ हम्म हाँ हम्म हम्म
मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर है तो प्रैक्टिस करते हैं आप सी बी एस ई का पेपर लिखने का, जैसे ही तो मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया ही मार्क्स आएंगे आपके।
हम्म हम्म। और अभिषेक, हमको जहां तक लगता है कि प्रीवियस ईयर से काम हो जाता है बोर्ड्स में, क्या कहते हैं इस पे?
हाँ हाँ, प्रीवियस ईयर के जो पेपर है उसको टाइम लिमिट
हाँ, तो बोर्ड्स हम्म हम्म
टाइम लिमिट उसी टाइम लिमिट करने से मतलब हो जाता है काम खत्म।
हम्म
अगर आपने IITJEE के बाद ढंग से पढ़ा तो ऐसा नहीं सिर्फ आप नाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तब नहीं, तब मैं कुछ नहीं करता।
हम्म हाँ हाँ, मतलब अगर आप IITJEE में, क्योंकि आप IITJEE का प्रिपरेशन कर रहे हो यानी कि मतलब अच्छे से कर रहे हो भैया, ऐसा नहीं कि कोई अगर कोचिंग में बैग लटका के पहुंच गए तो IITJEE का प्रिपरेशन कर रहे हैं।
तब
अरे भैया अच्छे से दो साल अगर तुम प्रिपेयर किए हो तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा करके एक महीना में बिल्कुल आसानी से बोर्ड की तैयारी हो जाती है और बच्चे नब्बे परसेंट प्लस मार्क्स लाते हैं। अभिषेक, आपके साथ भी होंगे अच्छे बच्चे जो जिनको आप देखे होंगे, ठीक है। तो बोर्ड्स के लिए ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है अगर आप IITJEE के लिए तैयारी कर रहे हो, ठीक है। समुंदर में रह के तालाब की चिंता नहीं करते, तो बिल्कुल IITJEE की तैयारी करिए। IITJEE करके आप बोर्ड निकाल सकते हैं, लेकिन बोर्ड करके आप IITJEE नहीं निकाल सकते। अभिषेक, किसी अगर गलत हो तो इसको करेक्ट करिएगा।
या कुछ पॉइंट इस पे ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं।
हाँ, बोर्ड्स की तैयारी करना मतलब जरूरी नहीं कि आप निकाल ही सकते हैं, निकल भी सकता है अगर आपने मतलब थोड़ी सी मेहनत की हो उस लेवल पे।
हाँ
लेकिन अगर आपने आई I T J E के लिए
नहीं, बोर्ड्स की, केवल बोर्ड्स की तैयारी, जो बोर्ड्स का थ्योरेटिकल वाला पोर्शन होता है, क्योंकि बोर्ड्स में केवल teacher थ्योरी ही लेके चलता है, ज्यादा उतना प्रैक्टिस पे ध्यान नहीं देता, केवल एन सी ई आर टी का सॉल्व कराया चल दिया।
हाँ आता तो मतलब बहुत मुश्किल है तब फिर तो एकदम नामुमकिन।
तो क्योंकि बोर्ड्स में क्योंकि बोर्ड्स में यही करते हैं जनरली टीचर्स, है ना। ठीक है, तो आ, अगले question.
और अगर I I T J
हम्म हम्म
अगर I I T J E की अच्छे से किया आपने तो फिर बोर्ड उतना मतलब अ, कठिन हार्ड नहीं होगा आपके लिए।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
बोर्ड बहुत ईजी होता है प्रैक्टिस से।
हाँ जी बिल्कुल। तो अब अगले क्वेश्चन पे यही है कि अपना लास्ट मंथ का क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, क्योंकि जितने भी बच्चे देखेंगे और आपकी क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी थी लास्ट मंथ के लिए, क्योंकि अभी एडवांस का भी प्रिपरेशन, हम अब पहले मेंस की बात करेंगे, क्योंकि मेंस और एडवांस दोनों के लिए बिल्कुल अलग अलग स्ट्रेटेजी होती है लास्ट मंथ की, या जो जितने भी एक दो महीना बचा रहता है, मेंस के लिए अलग स्ट्रेटेजी होती है, एडवांस के लिए अलग, दोनों पे चर्चा करेंगे, क्योंकि एक एक महीने बाद मेंस का भी पेपर बच्चों का है और उसके दो महीने बाद अक्टूबर में एडवांस का पेपर भी है। ठीक है, तो दोनों पे चर्चा करेंगे। आप अपनी स्ट्रेटेजी बताइएगा या कुछ अच्छा जो आप कर सकते थे नहीं कर पाए थे ये भी आप ऐड करिएगा। तो सबसे पहले मेंस की बात बताइए कि कैसे एक मंथ में अच्छा स्कोर कर सकते हैं मेंस में, रिवीजन करके, मतलब ऐसा कि आप प्रिपरेशन किए हो एक साल, ऐसा थोड़ा ना कि एक महीना में उड़ा दो आप, ऐसा नहीं, रिवीजन स्ट्रेटेजी।
मेन रिवीजन स्ट्रेटजी ये रखनी चाहिए, मतलब आपको मतलब पेपर ही सॉल्व करना चाहिए लास्ट मंथ में।
हम्म हम्म
अगर आपको फॉर्म- अगर आपको फॉर्मूला और जो कॉन्सेप्ट है वो रिवाइज कर लिया आपने तो उसके बाद आपको मतलब पेपर सॉल्व करना चाहिए। और मेंस में मुझे लगता कि एक महीने पहले मतलब इसे अ, अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है तब आपको पेपर सॉल्व कर सकते हैं।
हम्म
अगर आपने मतलब जब बस मतलब एवरेज ही पढ़ा है तो आप एक महीने मेंस तो नहीं कर पाएंगे, बहुत मुश्किल है मेंस।
हाँ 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 हाँ
क्योंकि मेंस के लिए मतलब अ, रोज प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि मेंस में बहुत रैंडमली क्वेश्चन आते हैं, किसी भी टॉपिक पे आ जाएगा क्वेश्चन, किसी फॉर्मूले पे आ जाएगा, किसी भी डाटा पे डाटा पे आ जाएगा, तो मतलब उसको प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है मेंस का, तो उसमें थोड़ा प्रॉब्लम है।
हाँ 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 हम्म हम्म
और एडवांस का मैं ये कहना चाहूँ कि एडवांस जो एक महीना बचता है उसमें आपको सिर्फ सिर्फ पेपर ही सॉल्व करना चाहिए। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पेपर सॉल्व करना चाहिए।
हाँ हम्म
और वो उसका तरीका होता है कि आप मतलब ऐसे तीन घंटे का एक पेपर सॉल्व किए, उसके बाद आपको तीन घंटे और देना पड़ेगा जो आपसे क्वेश्चन नहीं हुए उस पे।
हम्म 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 हाँ
अगर उस पे अगर आप सॉल्व दोबारा करने बैठे कर पाए तो ठीक है, वरना जब उसको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, आप उसके सॉल्यूशंस दे दीजिए, मतलब कैसे मतलब उसको सॉल्व किया गया।
हम्म हम्म हम्म
इससे बहुत बेनिफिट होता है, मुझे इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है ये, इससे एक महीने पहले पेपर लगाने से डेली बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है इससे।
हम्म तो कई बच्चों के मुंह से, हाँ हम्म
ये मेरा मेन रीजन है, यही मेरा मेन रीजन है मतलब I I T J E crack करने का। कॉन्सेप्ट तो मतलब सभी पढ़ते हैं हर साल, लेकिन जो चीज़ें होती हैं जो डिफ्रेंशिएट करती हैं, तो यही एक चीज़ मुझे लगा कि मतलब पेपर रोज सॉल्व करना है आपको एक महीने पहले, वो भी टाइम टाइम अपना टाइमर लगा के तीन घंटे का।
हम्म हम्म
उसके बाद सबसे उसके बाद आपको मतलब आ, तीन घंटे चार घंटे और देने पड़ेंगे जो आपसे क्वेश्चन नहीं बने हैं उस पे।
हाँ हाँ, एनालिसिस पे देने पड़ेंगे, उसके सॉल्यूशंस पे देने पड़ेंगे।
हम्म।
तो ये क्योंकि कई बच्चों के मुंह से हम सुने थे, अभिषेक जो जेई में है अभी आईआईटी में, एक आईआईटी बीएचयू का लड़का था आपका सीनियर सीएससी डिपार्टमेंट, वो बोला था कि तीन से चार बार कोशिश करो कि एडवांस का, मेंस का तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि मेंस में विगरस प्रैक्टिस चाहिए और कोशिश करना है कि पूरा सिलेबस आपका कवर होना चाहिए, क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो और आसान क्वेश्चन भी आ सकता है मेंस में। तो लगभग सिलेबस मतलब ऐसा नहीं कि बायोमोलिक्यूल्स आप छोड़ के चले गए, जनरली बच्चे छोड़ देते हैं, बायोमोलिक्यूल्स छोड़ देते हैं, मेटलर्जी छोड़ देते हैं, सरफेस केमिस्ट्री छोड़ देते हैं। अरे भैया ऐसा क्वेश्चन आता है कि आप देख के टिक मार दो केवल, है ना अभिषेक?
हम्म।
तो वो चैप्टर्स नहीं छोड़ने अपने को।
हम्म।
ऐसा भी होता है कि स्ट्रेट लाइन बच्चे पढ़ते ही नहीं कि हमको तो पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला इतना सारा फॉर्मूला है पैराबोला में और हम पढ़ेंगे ही नहीं, कोऑर्डिनेशन अरे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री छोड़ के जाएंगे क्योंकि फॉर्मूला ज्यादा है। भैया डायरेक्ट फॉर्मूला पे अगर क्वेश्चन आ गया तो वो क्वेश्चन अपने को नहीं छोड़ना है, है ना? मेंस की स्ट्रेटेजी है ये। और एडवांस के लिए ये बच्चा वो बताया था, अभिषेक आप बताइएगा कि सही है कि नहीं, कि एडवांस का पेपर तीन बार सॉल्व कर लो, तीन से चार बार सॉल्व कर लो, मतलब अपना टाइम देना पड़ेगा, जाहिर सी बात है। तो आप लेकिन अब एक्चुअली में जान जाओगे कि एडवांस में पूछता क्या है क्वेश्चन, अगर तीन से चार बार सॉल्व कर लिए, क्योंकि वो उसकी स्ट्रेटेजी थी उस पर्सनल बच्चे की। तो इस पे मतलब ये सही है क्योंकि वो निकाला है तो तीन बार सॉल्व करना।
एक पेपर
हाँ
एक पेपर को तीन बार सॉल्व करना, मतलब ये मतलब ये हाँ, तो ये सही है, इसमें मतलब कोई खराबी नहीं है।
हाँ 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 हाँ
इससे आपको आप मतलब मतलब आपको ये सोचने में आसानी होगी, मतलब कि आपकी थिंकिंग पावर बढ़ेगी, मेमोरी पावर बढ़ेगी। आपका एक क्वेश्चन मतलब एक ही पेपर आपने लगाया तो मान लीजिए मान मान लीजिए मतलब टेन क्वेश्चन हैं, आप उसमें बस सात क्वेश्चन कर पाए और आपने मतलब तीन क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखा, जब आप जब अगली बार लगाएंगे तो आप जो तीन क्वेश्चन थे आप मतलब आप, आप मतलब जो मेमोरी है वो जो सोचने की पावर है वो बढ़ती है इससे, मुझे लगता है।
हाँ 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 हम्म हाँ हम्म हाँ, स्ट्रेंथ मिलता है।
तो इससे बेनिफिट होगा ये, स्ट्रेंथ मिलता है।
हम्म हम्म
और सोचने के मतलब आपको आप सोचेंगे ना, ब्रेन पे मतलब पड़ेगा कि मतलब अरे मैंने ये क्वेश्चन देखा था, तो इससे आपकी मतलब जो मेमोरी पावर है वो इंक्रीज होती है इससे।
हम्म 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 हम्म
ये ये ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
तो जितना जो आपका कोचिंग मॉड्यूल है उनको लगाने के बजाय आप यही करिए, तीन बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही एडवांस का सॉल्व करिए, है ना। और जो दो से तीन एम सी क्यू सही होने वाले, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, उस पर ज्यादा फोकस करिए एडवांस के लिए। हम ये मानते हैं, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, क्योंकि आपको उस पर हर एक ऑप्शन पे जा जाके चेक करना होगा कि यार ये वाला सही है, ये वाला सही है, ये वाला सही है कि नहीं, तो उससे थोड़ा सा थिंकिंग स्किल सही होती है। मतलब आपकी क्या स्ट्रेटेजी थी पर्सनल अभिषेक कि यार ये वाले क्वेश्चन ज्यादा प्रैक्टिस करने हैं, एक तो मल्टीपल चॉइस मेरी तरफ से और दूसरा जो इंटीजर वाले क्वेश्चन होते हैं, वो दोनों पे ज्यादा फोकस करके एडवांस की तैयारी करनी चाहिए। आपका क्या इस पर ओपिनियन है?
हम्म ये जो मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चंस है, अगर ये कर पाते हैं आप तो फिर जो सिंगल जो मतलब सिंगल आंसर्स करते हैं वो तो मतलब ज़्यादा नहीं होंगे।
हाँ।
तो मतलब जैसे मल्टीपल मल्टीपल चॉइस जो तब ये जो मल्टीपल करेक्ट आंसर्स होते हैं उसमें आप वो आप तभी सॉल्व कर पाएंगे सही से जब आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर होगा, तभी तभी ये कर पाएंगे बिल्कुल।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो मतलब अगर ये कर लेते हैं तो ठीक है, वो भी मतलब हो जाएगा फिर बाकी।
हम्म हम्म क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ज्यादा टाइम टेकिंग भी होता है।
और इंटीजर,
हम्म
हाँ, थोड़ा मतलब अगर शुरुआत में आप ये मतलब सॉल्व कर जाते हैं जब प्रिपरेशन के बाद तो, तो मतलब थोड़ा डर लगता है, तो नहीं हो पाएगा ये।
हाँ
लेकिन जब आप सॉल्व करना शुरू करते हैं तो ये इजी होता है, बहुत हार्ड नहीं होता उतना, इजी होता है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
कॉन्सेप्ट क्लियर है तो एडवांस पेपर इजी है, बहुत हार्ड नहीं है।
बिल्कुल। तो ये बात हो गई। और एक ये बता दीजिए कि और एक बात और है कि एडवांस में जो मैच the column वाले क्वेश्चन आते हैं वो तो बिल्कुल ही नहीं छोड़ना है, इस पे क्या बोलना चाहेंगे अभिषेक आप? मैच the, क्योंकि वो मतलब ऐसा होता है कि एडवांस में उससे तो नंबर लेके ही आना है, वो तो गलत नहीं होना चाहिए यार, ठीक है। तो इस पे मतलब क्या अप्रोच था मैच the column के लिए, थोड़ा सा बता दीजिए स्टूडेंट्स को जो देख रहे हैं।
हाँ, मैं बोलना चाहूँगा मतलब ये मतलब ये जो क्वेश्चन था ये मेरा उतना अच्छा नहीं था, तो मैं इस पे मतलब कुछ बोलना नहीं चाहूँगा।
हाँ हाँ अच्छा, तो मैच the column पे हम बोल देते हैं, मैच the column में सीन ऐसा होता है कि अगर आपको दो तीन ऑप्शन भी मिल गया कि यार ये वाला ये वाला सही है, जैसे पहले का बी वाला सही होगा, दूसरे का सी वाला सही होगा, मतलब पांच अगर ऑप्शन दिए और आप तीन भी पकड़ लेते हो ना, तो आप मतलब उतना दिमाग लगा के आपको जीतना पड़ेगा मैच the column, ठीक है, क्योंकि आप एडवांस में जा रहे हो तो मैच the column पे ज्यादा फोकस करना है आपको, क्योंकि वो आपको आसानी से नंबर दिला देगा। अगर एक ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है, बाकी चार मिल गए, तो आप वो क्वेश्चन निकाल ले जाओगे, क्योंकि ऑप्शन भी तो नीचे दिया होता है। क्या पता मान लीजिए आपका सेकंड का बी आ रहा है, ठीक है, और ऑप्शन में कहीं सेकंड का बी नहीं दिया है और वो आपको नहीं आ रहा था सेकंड का बी वाला, और उसमें कहीं सेकंड का सी दिया हुआ है, तो आप वो टिक मार लीजिए, वो सही होगा, जाहिर सी बात है, ऑप्शन में जब दिया ही नहीं है तो खेल ही खत्म, ठीक है। तो मैच the column तो नहीं छोड़ना है। तो इसी के साथ अभिषेक इतने ही क्वेश्चन थे अपने पास, ठीक है। और कुछ बोलना चाहेंगे जो जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कुछ motivation टाइप का देना चाहते हैं, इसी के साथ एंड करते हैं सेशन, कुछ मोटिवेट करना चाहते हैं तो बिल्कुल।
हम्म जब प्रिपरेशन करते हैं तो मतलब शुरुआत मतलब होता है कि मतलब फीलिंग होती है कि मतलब कुछ करना है, मतलब क्रैक करना है, मतलब तो मतलब धीरे धीरे आते आते मतलब डिग्रेड होती जाती है।
हाँ हाँ हाँ
तो मतलब मतलब मेरे क्लास में ये सीन था कि जब जब क्लासेस स्टार्ट हुई थी तो पूरी क्लासेस भरी हुई थी, लेकिन धीरे धीरे आते आते तीन चार महीने में क्लास स्टार्ट आधी हो जाती है।
हाँ। हम्म।
तो मतलब आपको मतलब मतलब ऐसा हो सकता है कि किसी दिन आपका ऐसा हो सकता है कि आपका मतलब जैसे रेगुलरिटी ना बन पाए पढ़ाई में, स्टडी में।
हाँ।
तो ऐसा हो सकता है आप बीमार पड़ गए, या आपके मतलब घर पे कोई आ गया, या घर में कोई बीमार पड़ गया, या उसको लेके जाना पड़ा कहीं।
हम्म
तो मतलब होपलेस नहीं हो जाना है, मतलब रिग्रेट नहीं करना है।
हम्म।
आपको ये देखना जो बचे हुए टाइम है उसमें हम क्या कर सकते हैं।
हाँ
और भी मतलब कभी ऐसा आता है कि मतलब नहीं निकला I I T तो क्या होगा, आ, मतलब कि उसका क्या करेंगे, घर वाले क्या बोलेंगे, ये पड़ोस वाले क्या बोलेंगे, ये सब मतलब आता है।
बिल्कुल। हाँ।
तो मतलब आपको मतलब इस पे उतना ध्यान नहीं देना है, मतलब आपको ये चाहे कैसी फीलिंग आपके अंदर आती रहे तब भी आपको पढ़ते रहना है रेगुलर, मतलब कंसिस्टेंसी बनानी ही है।
हम्म हम्म हम्म
चाहे आप फीलिंग्स पे मतलब फीलिंग्स पे ध्यान देना ही नहीं उतना, फीलिंग्स तो आती रहेंगे, मतलब नहीं निकले क्या होगा, वो ठीक है आने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको रेगुलर पढ़ते रहना है, मतलब ये ये रेगुलरिटी आपको मेंटेन करनी है।
हम्म हम्म हम्म
और एक समय ऐसा जरूर आएगा फिर जब आप जब पूरी मतलब अपनी जितने मेहनत कर सकते थे उतनी मेहनत आपने की, तो फिर आपके अंदर से डर भी चला जाएगा कि आई I T नहीं निकला तो क्या होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि आपने पूरी मेहनत की थी।
हम्म हम्म
तो यही है कि मतलब मेहनत करिए जितनी हम मेहनत कर सकते हैं, और रेगुलरिटी सबसे ज़्यादा जरूरी है।
हम्म हम्म।
तो यही है। और कभी कभी ऐसा होता है कि मतलब मन करता है सब छोड़ दें, या फिर मतलब कुछ बच्चे सुसाइड कर लेते हैं।
हाँ। हाँ।
मतलब अगर ऐसा है तो फिर आप सोचिए कि मतलब आपने मतलब प्रिपरेशन मतलब शुरू क्यों की थी, मतलब वो मतलब वो स्टार्ट क्यों की थी आपने।
स्टार्ट क्यों किया?
आप वो सोचिए, मतलब अपने पेरेंट्स का सोचिए, मतलब मतलब क्रैक हो जाएगा तो वो कितने खुश होंगे।
हम्म
और मतलब आप वो सोचिए तो आपने मतलब स्टार्ट क्यों किया था प्रिपरेशन, तो उससे मतलब बेनिफिट मिलता है आपको, मतलब फिर से मतलब दोबारा से लगने का आपको motivation अपने आप मिलता है।
हम्म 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 हम्म। हाँ।
अगर आपने कोचिंग ज्वाइन किया है तो वहाँ पे तो teacher मोटिवेट करते रहते हैं हमेशा, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म हम्म। मतलब तीन की है कि आपको कंसिस्टेंसी बना के रखनी है और आपको फुल फोकस्ड होना है, पूरा कटआउट होना पड़ेगा दुनिया से। ये बिल्कुल सत्य है अभिषेक, इस पे अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं, क्योंकि का, काफी ज्यादा बच्चे, सर घर में ये काम था, यहाँ पे मामा की शादी है, सितंबर चल रहा है, दो महीने बचे हैं पेपर को, मामा की शादी है, मामा बोल रहे हैं कि अगर तुम नहीं आओगे तो हम शादी नहीं करेंगे। अरे बोल दो शादी मत करिए आप, हम नहीं आएंगे, है ना। तो इस पे क्या बोलना चाहेंगे, क्योंकि काफी ज्यादा बच्चे बहाना मारते हैं कि यार हम नहीं पढ़ पाए क्योंकि मामा की शादी थी, ये था वो था ऐसे था, तो उनके लिए क्या बोल, बोलेंगे आपकी, क्या होना चाहिए उनके लिए?
हम्म, ये सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ेगा, ये बहुत जरूरी है सेक्रीफाइस। ये शादी में जाना, बर्थडे पार्टीज में जाना, दोस्तों के साथ कहीं निकल जाना, ये थोड़ा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
और मतलब ऐसा भी नहीं कि मतलब एकदम कट आउट ही हो जाए मतलब वर्ल्ड से, मतलब एकदम मतलब एकदम लेट भी नहीं हो जाना, मतलब थोड़ा मतलब थोड़ा रहना चाहिए, मतलब जहाँ प्रिपरेशन करें वहाँ थोड़े फ्रेंड्स बनाने चाहिए, और मतलब थोड़ा teacher से इंटरेक्ट करना ही चाहिए, वो तो है।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
मतलब मतलब थोड़ा मतलब सेक्रीफाइस तो करना पड़ेगा।
हम्म।
मतलब इससे बहुत से बच्चे मतलब होते हैं कि जो मतलब छुट्टी में घर नहीं जाते हैं, हॉस्टल में जो रहते हैं वो उसका यूज करते हैं, यूटिलाइज करते हैं।
हम्म। हाँ।
तो आपको मतलब ये सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा अगर आपको क्रैक करना है तो।
हाँ। हाँ। हाँ।
यही मतलब सेक्रीफिकेशन सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ेगा।
हाँ। हाँ। मतलब कि अपने दोस्तों के साथ रहिए, अपने फ्रेंड सर्कल में रहिए जो IITJEE का प्रिपरेशन कर रहा है, क्योंकि वही पुश कर पाएगा। अपने टीचर्स के साथ रहिए और सीरियस सिंसियर रहिए, सीरियस मत रहिए कि ऐसे गए क्लास में भूत बन के हम तो किसी से बात ही नहीं करेंगे, ऐसा नहीं करना है। सिंसियर रहना है सीरी और और एक एग्रेसिव पेशेंस एक टर्म है, वो आपको लगाना है। एग्रेशन में रहना है, काम करना है, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस बना के, क्योंकि थोड़ा सा लंबा प्रिपरेशन होता है, एक साल थोड़ा सा लंबा टाइम होता है अभिषेक, ठीक है। तो और कुछ आप जो बोलना चाहें तो फिर हम लोग ये सेशन एंड करें।
हम्म। हाँ, ये है कि आपको मतलब खुद से ऑनेस्ट रहना है।
हाँ, ये तो
ऑनेस्ट और डेडिकेशन आपके अंदर होना चाहिए। मतलब जैसे मतलब से तीन जब आप शुरू करते हैं प्रिपरेशन, उसके तीन चार दिन बाद ऐसा फील होता है कि जब भी आपको मतलब आप आवर्स देखना छोड़ देते हैं कितना आवर्स मैं पढ़ रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
उसके बाद ये हो जाता है कि मतलब जब टाइम मिलेगा मैं तब पढ़ूंगा, मतलब जहाँ जब मुझे टाइम मिलने के लिए मैं पढ़ूंगा, उसमें उसको वेस्ट नहीं करूंगा।
हम्म। हाँ। हम्म।
उससे खाना पीना और तो फिर, अ, बाकी जो डेली रूटीन होती है उसको छोड़ के, मतलब तो यही होता है, मतलब डेडिकेशन होना चाहिए आपके अंदर और ऑनेस्ट होना चाहिए आप खुद से।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब ऐसा ना हो कि आप खुद कोई बहाना दे रहे हैं कि मतलब इस समय नहीं पढ़ पाए ये वो, तो बहाने तो हमेशा देते ही रहेंगे, तो आपको खुद से ऑनेस्ट होना होगा।
हाँ। हम्म। हम्म। तो मतलब ऑनेस्ट रहना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। ठीक है फिर अभिषेक।
ऑनेस्ट और ऑनेस्ट और डेडिकेटेड रहना पड़ेगा आपको।
हम्म हम्म, बिल्कुल। तो इसी के साथ सेशन एंड करते हैं। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टच किए हैं, लगभग मतलब जितना भी आपका प्रिपरेशन जर्नी होता है ये सब क्वेश्चन आता ही है आपके सामने कहीं ना कहीं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो होप करते हैं कि आपको अच्छा लगा हो सेशन। कमेंट करिए कि और कैसे क्वेश्चन आपको चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में, और वीडियो को लाइक करिएगा जबरदस्त तरीके से, और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, और नोटिफिकेशन बेल दबा देना है। और ये और मेहनत करनी नहीं छोड़नी है, जो अभिषेक बोले कि ऐसा नहीं कि आपको लग रहा है कि IITJEE नहीं निकला तो क्या हो जाएगा। हकीकत बताएं, IITJEE नहीं निकलेगा तो कुछ नहीं होगा। आप हमें देख सकते हैं, हमारा IITJEE नहीं निकला है फिर भी हम आज IITJEE को पढ़ा रहे हैं, मतलब उन बच्चों को पढ़ा रहे हैं और काफी ज्यादा बच्चे जो है हमसे मेंटरशिप लेते हैं। अभी फिफ्टी प्लस स्टूडेंट है अपने पास, अभी छोटी टीम है अपनी, छोटा काम चल रहा है। तो IITJEE नहीं निकलेगा तो आप ऐसा नहीं कि बिल्कुल कुछ नहीं कर सकते। अगर आप मेहनत अच्छे तरीके से किए हैं, आप उस मेहनत को यूज कर लेंगे अपने टाइम में। इस बात का मेरा वादा रखिए, और हम अभी कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। ठीक है अभिषेक, तो इसी के साथ सेशन एंड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मिलते हैं अब अगले interview में किसी को पकड़ के। ठीक है, तब तक के लिए बाय। आप भी अभिषेक बाय बोल दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जरूर बोल दीजिएगा।
हाँ बिल्कुल, आप चैनल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए और मेहनत करते रहिए।
हम्म
Bye bye.
thank you so much.